नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया हाइपरसोनिक मिसाइल के ऊपर काम कर रहा है। इसका पहला टेस्ट हुआ था जो सफल नहीं रहा था, लेकिन लास्ट ईयर जो टेस्ट हुआ था वो सफल रहा था। इसमें थोड़े समय के लिए हमने जो हाइपरसोनिक अचीवमेंट होती है, जो उस स्पीड के ऊपर एक व्हीकल जाता है, उसे अचीव किया था और आगे उसकी टेक्नोलॉजी को डेवलप करने पर काम चल रहा है। लेकिन दोस्तों, अब एक बहुत बड़ी खबर आई है कि एक प्राइवेट फर्म ने भी अपना हाइपरसोनिक बूस्ट ग्लाइड व्हीकल दिखाया है एरो इंडिया 2021 के दौरान। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये कंपनी भी एक स्टार्टअप है। ये H T N P industry के नाम से जानी जाती है, जो कि एक डिफेंस और स्पेस स्टार्टअप है, जो हाइपरसोनिक वेपन के ऊपर काम करता है। और इसने अपना स्केल मॉडल दिखाया है एरो इंडिया 2021 के दौरान, जिसका नाम है H G V two zero two F. और दोस्तों, ये अपनी तरह का पहला हाइपरसोनिक बूस्ट ग्लाइड व्हीकल है, जो अनपावर्ड व्हीकल है और साथ ही ये कैपेबल है ग्लाइड करने में और अपर हाइपरसोनिक स्पीड में जाने में, स्पेशली दोस्तों मीडियम रेंज स्ट्राइक कैपेबिलिटी के अंदर। और दोस्तों, कंपनी का दावा ये भी है कि ये जो H G V two zero two F है, ये एक्चुअल में हमारी जो करंटली जितनी भी क्रूज मिसाइल है उनसे फास्टर है और साथ ही बहुत ज़्यादा मैनूवरेबल है, यानी कि अपनी दिशा बदलने में माहिर है, जो हमारे पास बैलिस्टिक मिसाइल री एंट्री व्हीकल भी है। हालांकि दोस्तों, अभी बैलिस्टिक मिसाइल का जो री एंट्री व्हीकल टाइप, जिसके अंदर तीन या चार अलग-अलग तरह के वारहेड लगे होते हैं और जो अलग-अलग दिशा के अंदर जाते हैं, तो वो अभी इंडिया किस स्टेज पे है काम के ऊपर, ये तो अभी कंफर्म नहीं है। लेकिन इतना जरूर है कि जो री एंट्री व्हीकल होता है वे अलग-अलग दिशा में जाते हैं, एक ही मिसाइल के ऊपर अलग-अलग वारहेड। तो ऐसे में दोस्तों, अगर उनसे भी ज़्यादा इसकी मैनूवर करने की क्षमता है तो आप समझ सकते हैं कि हाइपरसोनिक स्पीड के ऊपर ये चीज़ कितनी ज़्यादा इफेक्टिव होगी। और साथ ही मैनूवरेबिलिटी अलाउ करती है किसी भी वेपन सिस्टम को कि वह लास्ट मिनट के अंदर भी अपनी दिशा बदल सके। इस तरह से वह टारगेट को न केवल भटका सकता है, बल्कि उसकी प्रिसीजन की क्षमता भी डायरेक्टली हिट करने की सही निशाने पे बढ़ जाती है। और इस तरह से मिसाइल का अनयूजुअल एल्टीट्यूड, यानी कि वो अलग-अलग ऊंचाई पर जाना और साथ ही अपनी दिशा को बदलना, एक तरह से उन्हें जो मिसाइल अर्ली वार्निंग रडार होते हैं या फिर एयर डिफेंस सिस्टम होते हैं उनके प्रति इनविजिबल बना देता है, यानी वे उसकी पकड़ के अंदर नहीं आते। दोस्तों, इस तरह से अगर इसकी क्षमता की बात करें तो ये लॉन्च के 20 मिनट के अंदर ही 5000 किलोमीटर का सफर तय कर लेगा, जिसका सीधा सा मतलब ये है कि ये ईस्ट के अंदर Japan तक पहुंच जाएगा और वेस्ट के अंदर Middle East कंट्रीज तक पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, ये है पावर स्टार्टअप की कि Hypersonic Vehicle या हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी जिसके ऊपर डीआरडीओ काम कर रहा है, अब उसे अगर एक प्राइवेट फर्म भी लेके आ रही है तो आप सोचिए दोस्तों कि हाइपरसोनिक के अंदर इंडिया कितना आगे निकल जाएगा और ये स्टार्टअप के पास अभी कितना रिसोर्सेज होंगे और ये नहीं, ये तो बाद की बात है, लेकिन वे कॉन्फिडेंट हैं इसे लाने के लिए, तो ये इंडिया के लिए बहुत ही बड़ी बात है। धन्यवाद, जय हिंद।